नमस्ते बच्चों पिछली कक्षा में हमने जाना भाषा की बग्या के बारे में तता हमने जाना बॉर्ण माला सुर्ण वियंजन तता सन्यक्त वियंजनों के बारे में आज हम जानेंगे विभिन बॉर्णों के योग से बनने वाले शब्दों के बारे में तो चलिए शुरुआन करते हैं, इस पार्ट में हम देखेंगे दो, तीम वर चार बढ़नों के मेल से बनने वाले शब्दों के बारे में सबसे पहले जानते हैं दो अक्षरों के मेल से बनने वाले शब्दों इसी प्रकार तीन अक्षरों के योग से बनने वाले शब्दों होगे कमल, भगत, भगत, हवन, हवन, रमन, रमन, लहर, लहर चार अक्षरों के योग से बनने वाले शब्द हैं, अद्रक, उपवन, उपवन अक्षरों अक्षरों के योग से बनने वाले शब्द, अगले अंक में हम इसके कुछ अभ्यास कारे के पारे में जानेंगे तब तक के विए दुश्ट जाले झाले शुश्ट